अच्छा गाइज आप ये देखो, ये तो जानते ही होंगे आप। अरे मैं अभी क्या सवाल पूछ रहा हूँ, ChatGPT मतलब ChatGPT को तो जानते ही होंगे। इस चैनल पे कई महीनों से, जब से ChatGPT इनफैक्ट आया है ना, तब से मैं चीख चीख के ChatGPT बता रहा हूँ, तो आप तो डेफिनेटली ChatGPT के बारे में जानते होंगे। ChatGPT के बारे में एक चीज मैं बताऊं, ये एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टूल है जो कि एनएलपी पे बेस्ड है, नेचुरल लैंग्वेज प्रोग्राम। अब यहां पर होता क्या है कि यहां पर आप अपने मनपसंद का कोई भी सवाल पूछ के इससे आंसर ले सकते हो और उस आंसर को यूज कर सकते हो अपने ब्लॉग में, ईमेल पे, या उस कंटेंट का पर्पस जहां पर भी यूज करना है आप वहां पर यूज कर सकते हो। एग्जैक्टली ना, यही चीज जो है हम सबके लिए भारी पड़ गई हमारे इस डिजिटल मार्केटिंग करियर में। देखो क्या हुआ था, जब ये ChatGPT आया तो हमने देखा कि ऑलमोस्ट हर चीज पे ChatGPT को ज्ञान है और उस पे वो कंटेंट जो है वो लिख दे रहा है। हमने क्या किया, हमारे तो मजे आ गए। हम डिजिटल मार्केटर्स ने सोचा कि हमारे हाथ में ना अलादीन का चिराग लग गया है, बस हम यहां से कंटेंट लिखवाएंगे, दबा दब कंटेंट जो है हम अपने ब्लॉग में पेस्ट करेंगे, रैंक करेंगे, एडसेंस लगाएंगे और हम अमीर होना शुरू हो जाएंगे। और काफी लोगों ने, काफी मतलब ऑलमोस्ट 90% लोगों ने मतलब अपने आप को झोंक दिया कंटेंट लिखवाने से लेके उसको पब्लिश करने तक अपने ब्लॉग में ChatGPT से। अब हुआ क्या कि जब ChatGPT से हम कंटेंट लिखवाते थे तब तक हमने एक चीज को नोटिस किया, ये वाला कंटेंट है जो कि मैंने ChatGPT से लिखवाया, सिर्फ इतना सा कॉपी करता हूं। तब तक जब तक कि ChatGPT के बारे में पूरी नॉलेज नहीं थी तो हम क्या करते थे गाइस, हम जाते थे प्लेजरिज्म टूल पे, जो कि फॉर एग्जांपल मेरा है क्यूटेक्स, ऐसे मार्केट में बहुत सारे प्लेजरिज्म टूल है। हमें पता था कि खाली प्लेजरिज्म चेक करना होता है, तो हमने क्या किया, हमने ChatGPT का कंटेंट उठाया, कॉपी किया और जो जो जिस प्लेजरिज्म टूल को इस्तेमाल करता है उस टूल में जाके पता लगाने लग गया कि कहीं ये प्लेजराइज तो नहीं है, किसी और सोर्स से उठा के कंटेंट जो है वो बना के मुझे तो नहीं दे रहा है। क्योंकि अगर मैं ये कंटेंट यूज करूंगा तो मार्केट में ये चीज तो आराम से क्लियर है कि प्लेजराइज कंटेंट जो है वो रैंक नहीं करता है, क्योंकि गूगल एक ही कंटेंट को दो जगह पे क्यों रैंक कराएगा। तो इसीलिए plagiarism was the only hurdle, only constraint जो हमें रोक सकता था इस कंटेंट को ना यूज करने से अपने ब्लॉग साइट में। बट जब हमने प्लेजरिज्म चेक करना स्टार्ट किया, लाइक जो कि मैं अभी कर रहा हूं आपकी आंखों के सामने, सो लेट इट फिनिश और फिर मैं आपको बताता हूं इसका नेक्स्ट लेवल गेम क्या है। So guys now here is that result जिस वजह से हम इतने कॉन्फिडेंट हो गए हम डिजिटल मार्केटर्स की हमने सोचा कि यार ChatGPT का कंटेंट जस्ट कुछ प्रॉम्प्ट देके हम उसको प्लेजरिज्म फ्री बना सकते हैं। अब यहां पर खुद देख लो ना कि मैंने एक प्रॉम्प्ट देके ChatGPT से इतना बड़ा कंटेंट लिखवाया, लाइक दिस। अब देखो ये मेरा इतना बड़ा प्रॉम्प्ट है, this is something a big prompt. तो प्रॉम्प्ट देके मैं ChatGPT को ऑलमोस्ट प्लेजरिज्म फ्री बना सकता हूं। 3% इज नथिंग, और वो भी ऐसा लाइन जो कि बहुत ही कॉमन लाइन है इस दुनिया में, हर कोई यूज कर सकता है, तो इसको प्लेजरिज्म नहीं माना जाता। तो 60% का मात्र मैच आप यहां पर देख पा रहे हो, जस्ट 60% वो भी एक लाइन, और ओवरऑल कंटेंट का सिर्फ 3% माना जाएगा वो, which is nothing. So guys यहां पर हमारे हो गए बल्ले बल्ले बल्ले। क्यों? क्योंकि प्लेजरिज्म को हमने क्रैक कर लिया था अभी तक, और हमने दबादब कंटेंट जो है वो ChatGPT से उठा के प्लेजरिज्म चेक करके फटाफट से ब्लॉग में डालना शुरू कर दिया, प्रॉपर एसईओ कर दिया। जो योस्ट प्लगइन यूज करता है, योस्ट जो रैंक मैथ यूज करता है, वो रैंक मैथ यूज करते हुए उसने पूरा ऑन पेज ऑफ पेज सब कुछ बेटर करके अपने भविष्य का जो ड्रीम है ना वो देखने लग गया कि भैया मैं भी अब एक बहुत बड़ा ब्लॉगर बनने जा रहा हूं, क्योंकि मैंने हर चीज क्रैक कर ली है। बट जब बहुत मेहनत करने के बाद, ऐसे कई आर्टिकल डालने के बाद मैक्सिमम न्यू ब्लॉगर्स बोलो या पुराने ब्लॉगर्स बोलो, उन्होंने एक चीज नोटिस किया कि यार उनके कंटेंट सारे रैंक नहीं कर रहे, या इनफैक्ट मैक्सिमम कंटेंट नहीं रैंक कर रहा है, कुछ रैंक कर रहे हैं, और जो कुछ रैंक कर रहे हैं वो कुछ और फैक्टर है, मतलब उसका अलग फैक्टर है, इस वजह से रैंक कर रहा है। तो मैक्सिमम कंटेंट मतलब अगर 100 ब्लॉग लिख दिया है मैंने 30 दिन के अंदर, तो वो 100 के 100 में से मात्र 3-4 ब्लॉग जो वो रैंक कर रहे हैं गूगल के टॉप 3 में, टॉप 10 में, बाकी बिल्कुल भी रैंक नहीं कर रहे, वो आउट ऑफ 10 है इनफैक्ट। तो ऐसा क्यों हो रहा था? तो गाइस कुछ बड़े बड़े डिजिटल मार्केटर्स ने इस दुनिया में, कुछ इंटरनेशनल कुछ नेशनल लोगों ने इस चीज को नोटिस करना शुरू किया, क्योंकि गूगल तो डायरेक्टली बोलता नहीं है। देखो ना प्लेजरिज्म के बारे में आज तक गूगल ने बोला है कि हम प्लेजरिज्म कंटेंट जो वो रैंक नहीं कराते, ना गूगल ये मानता है कि बैकलिंक एक बहुत बड़ा फैक्टर है जिससे गूगल में रैंकिंग सिग्नल जनरेट होते हैं, मतलब बैकलिंक बनाओगे तो आप रैंक कर सकते हो अच्छे पोजीशन पे। गूगल तो ये भी नहीं मानता, गूगल तो कभी नहीं बोलेगा। लेकिन कुछ बड़े डिजिटल मार्केटर्स ने ये क्रैक कर लिया कि भाई AI content जो है ना ये गूगल में रैंक नहीं करते हैं, गूगल में कहीं ना कहीं ये स्पैम माने जाते हैं, मतलब कौन पढ़ेगा वही कंटेंट जो कि ChatGPT या बार्ड में अवेलेबल है। तो गूगल ने उसको रैंक कराने के लिए एक अलग एल्गोरिथम सेट कर लिया है कि सारे एआई वाले कंटेंट रैंक नहीं करेंगे, कुछ कंटेंट रैंक करेंगे। इसके बाद आती है मार्केट में एक टूल की entry which is known as AI detection tool, कि आपके कंटेंट के अंदर एआई है या नहीं है ये भी पता कर सकते हो, और उसके बाद आप डिसाइड कर सकते हो कि वो कंटेंट आपका ब्लॉग में जाने के लिए और रैंक करने के लिए तैयार है या नहीं है। तो जैसे मैंने इसका इस्तेमाल किया और इसमें आके कंटेंट को पेस्ट किया, जो कि यहां पर प्लेजरिज्म फ्री है, मतलब यहां पर कोई प्लेजरिज्म नहीं है, बट जब मैं यहां पर आता हूं तो ये बोल देता भाई ये तो पूरा एआई से लिखवाया है, क्योंकि पूरा रेड रेड हो रखा है। जब इसने बोल दिया कि पूरा एआई से लिखवाया ना, तो गाइस प्लेजरिज्म फ्री होने का भी यूज जो है वो जीरो हो गया। तो गाइस जब ये जीरो हो गया तो मेरा तो उम्मीद पे पानी फिर गया कि अब मैं ChatGPT या किसी तरह का कोई भी एआई टूल इस्तेमाल करके अपने ब्लॉग लिख ही नहीं सकता। तो अब मार्केट में एक और टूल की एंट्री होती है, मतलब बहुत सारे टूल्स इस कैटेगरी में एंट्री होती है which is known as paraphrasing. Paraphrasing tool एक ऐसा टूल है कि अब आपने जो ChatGPT से लिखवाया है ना उसको रीराइट करवा लो दोबारा। अब रीराइट जब करवा रहे हो दोबारा ना, तो अब ये कंटेंट जो है माना जाएगा कि ये फ्रेश कंटेंट है, और जो कि मैंने देखा कि हाँ ये फ्रेश कंटेंट माना गया है। तो जैसे मैंने इसको यहां से कॉपी किया तो अब चेक करते हैं कि क्या ये भी एआई डिटेक्शन टूल में पकड़ा जाएगा या फिर ये चल जाएगा। तो लेट्स चेक इट और देखते हैं कि अब रिजल्ट क्या आ रहा है। तो guys this is human text, ये ह्यूमन टेक्स्ट माना गया है, लेकिन जब ये ह्यूमन टेक्स्ट माना गया है ना तो गाइस एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम ये आ गई है कि इसका जो आप रीडेबिलिटी देख रहे हो, readability, a youngster named John was born in the impoverished streets of Detroit. John's early years were plagued by difficult because he was born into a family that valued love before wealth. Dreams were luxury. मतलब ये तो इतना ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो गया है कि यार अगर मैं रैंक कर भी जाऊं मेरा फायदा क्या हुआ, मेरा ऑडियंस जिसको पढ़ने की बजाय क्रॉस करके बाहर निकल जाएगा, मैं तो बाउंस रेट में मारा जाऊंगा, और बाउंस रेट में मारा गया तो फायदा क्या हुआ, मुझे ना कोई सब्सक्रिप्शन मिलेगा, मतलब कोई सब्सक्राइब नहीं करेगा मेरे ब्लॉग को आके, और बाउंस रेट से मारा गया तो बाय डिफॉल्ट वो डी रैंक कर देगा, चाहे कंटेंट जितना भी एआई कंटेंट फ्री हो या फिर जितना मर्जी वो प्लेजरिज्म फ्री हो। तो अब क्या करना है, तो गाइज अब आपके पास दो रास्ते निकल के आते हैं, रास्ता नंबर वन और रास्ता नंबर टू।
दोनों जबरदस्त है, दोनों में से कौन सा पिक करना है डिसाइड आप करना, लेकिन उससे पहले आप अगर लाइक कर दोगे तो मोटिवेशन आप रहेगा और मैं ऐसे वीडियोस आप लोगों के लिए कंटिन्यूस ला पाऊंगा इस चैनल पे लाइफ टाइम तक। और अगर चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कर लो यार, बेल आइकन के साथ, कोई वीडियो मेरी मिस नहीं होनी चाहिए, वरना ऐसे कंटेंट मिस कर दोगे। तो गाइस देखो, दो सबसे बेस्ट तरीके हैं जो कि मैं आपको अब बताने जा रहा हूं, दोनों बढ़िया है, दोनों सुनना। नंबर वन तरीका कि मैंने एक ऐसा टूल ढूंढा है which is AI detector pro. Yes, AI detector pro, जैसे कि नाम से पता लग रहा है कि ये आपका एआई डिटेक्शन करेगा प्रो लेवल पे। तो यहां पर मैंने बहुत इसको यूज करने के बाद मैं इस नतीजे पे पहुंचा हूं कि मेरे पास दो तरीके निकल के आए हैं। नंबर वन तरीका, क्योंकि देखो जब से ChatGPT इस दुनिया में इन्वेंट हुआ है और हम पब्लिक के लिए अवेलेबल हो गया है, मैं तो नहीं रह पा रहा हूं ChatGPT के बिना। ChatGPT मेरा integral part of my career बन चुका है। मैं इससे इतना काम कराता हूं, इतना काम कराता हूं जितना मैं अगर किसी को चालीस पचास हजार रुपए सैलरी देके किसी असिस्टेंट को भी रखता ना, वो भी इतना नहीं काम कर पाता जितना मैं ChatGPT से करवाता हूं। गाइस एआई का जमाना है, मैं चीख चीख के बोल रहा हूं कि अगर आपको इस एरा को राइड करना है, मतलब आपको पीछे नहीं रहना है, अपनी जॉब अपना करियर नहीं गंवाना है, तो जल्दी से एआई पे महारत हासिल कर लो। क्योंकि अगर आपके पास एआई की महारत है ना, तो गाइस ये टेक्नोलॉजी आपके लिए वरदान बनेगी, लेकिन अभिशाप भी बन सकती है कि अगर आप इसको यूज नहीं करना सीख रहे हो, आपको खतरा एआई टूल से नहीं है, आपको खतरा एआई टूल ना सीखने से है। मैं चीख चीख के बहुत बार बोल चुका हूं ये चीज। अब जल्दी से आते हैं, देखो मैंने क्या किया, मैंने ChatGPT से जितने भी कंटेंट लिखवाए, आप देख रहे हो बहुत कंटेंट मैं बैक टू बैक, मतलब आज से पहले कम से कम थाउजेंड से ज्यादा ChatGPT मैं यूज कर चुका हूं अपने पर्सनल और अपने प्रोफेशनल कामों के लिए। अब यहां पर देखो ये मैक्सिमम जो है ना, ये AI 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 detection tool इसने दिखाया मुझे कि भैया ये तो एआई है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं यहां पर ईमेल तक चेक करता हूं गाइस कि कहीं मेरा जो ईमेल है वो एआई तो नहीं है। अगर एआई होगा ना तो मेरा ईमेल इनबॉक्स में जाने की वजह से क्या पता हो सकता है वो प्रमोशन या स्पैम में चला जाए, बिल्कुल हो सकता है। जीमेल भी अपने आप को बहुत जल्दी अपडेट कर रहा है, तो इसलिए जल्दी से आप इसको पकड़ लो कि ईमेल भी अगर ChatGPT से लिखवा रहे हो तो प्लीज एआई से उसको फ्री रखना, तभी जाके आप ईमेल मार्केटिंग का भी फायदा उठा सकते हो। वीडियो आने वाली है, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो बेल आइकन के साथ। अब देखो फॉर एग्जांपल मान लेते हैं आ, कोई भी एक मैं यहां से फटाफट पिक कर लेता हूं। तो गाइस देखो 98% चांसेस है कि ये जो कंटेंट है ये क्या है, ये एआई है। लेकिन अगर मैं डिफरेंस बताऊं गाइस, अगर मैं यहां पर आपको ले चलूं, लेट्स सपोज, तो गाइस एक बड़ा डिफरेंस जो मुझे यहां पर आ, समझ में आया वो ये है कि ये जो है, ये वाले टूल जो है, इस टूल के अंदर इसने पूरे को रेड कर रखा है कि भैया पूरा कंटेंट जो है एआई से लिखवाया गया है। लेकिन अगर मैं यहां पर देखूं तो इस टूल ने मुझे खासकर उन वर्ड्स को रेड करके दिखाया या येलो करके दिखाया है जो कि आपका एआई डिटेक्ट हो रहा है, जिसके अंदर एआई ने लिखा है ऐसा बोला जा रहा है। तो फॉर एग्जाम्पल यहां से मुझे एक बेनिफिट ये तो हो रहा है कम से कम कि मैं उन पर्टिकुलर लाइन, सेंटेंस, पैराग्राफ को चेंज कर सकता हूं जिसमें एआई डिटेक्ट हुआ है। इसमें मुझे क्या पता लग रहा है कि यार एआई डिटेक्ट हुआ है या नहीं हुआ है। मेरे लिए तो फिर पूरा कंटेंट ही बेकार हो गया। इसका मतलब क्या मैं एआई का कंटेंट नहीं लिख सकता? बिल्कुल भी ऐसा नहीं है गाइस, मैं एआई का कंटेंट लिख भी सकता हूं, पब्लिश भी कर सकता हूं अपने ब्लॉग के अंदर, और इस दुनिया में हजारों लोग इससे कितना अर्न कर रहे हैं आप सोच नहीं सकते। नेक्स्ट आप बनने वाले हो, बस इस वीडियो को पूरा देखते रहो, मैं पहले ही कह रहा हूं। अब यहां पर क्या होने वाला है गाइस, देखो अब आपके पास ऑप्शन है कि इन इन लाइन को फटाफट से चेंज कर दो जो कि यहां पर एआई डिटेक्टेड हुए हैं। अब देख रहे हो गाइस, ये सारे लाइन चेंज करने के बाद आपका जो एआई है वो जीरो हो सकता है। That is number one case. क्या आप मैनुअली कर सकते हो? तो मैनुअली करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिंपल क्या करना है, इनको एक एक करके आप यहां पर जाओ, ओपन विद एआई इरेजर पे क्लिक करो। जैसे आप क्लिक करोगे आप इसको मैनुअली क्लिक करके रीराइट कर सकते हो। जैसे आप रीराइट कर दोगे आप इसको रीस्कैन कर लेना। रीस्कैन मतलब कि फिर से आपका एक एक लाइन को रीस्कैन करके आप चेक कर सकते हो कि सारा चीज ठीक है या नहीं है। अब ये तो रहा मैनुअली, बट मैनुअली उस केस में तो कर पाओगे ना जब आपको लिखना आता है। भाई लिखना नहीं आता था या लिखने में हाथ तंग है, तभी तो हम इन एआई टूल्स का इस्तेमाल कर रहे हैं लाइक ChatGPT एंड ऑल। तो अब हम क्या कर सकते हैं गाइस, इसी टूल के अंदर एक बहुत ही शानदार इन्होंने खोज निकाला है कि अब आपके एआई के उस कंटेंट को ये नॉन एआई में कन्वर्ट कर सकते हैं। बस मैं इसी चीज का, इस टूल का फैन हो गया है। टूल का नाम याद कर लो, AI Detector Pro। ये एक प्रीमियम टूल है, लेकिन इसका फ्री साइन अप का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप वहां पर जाओ और फ्री में साइन अप करके इसको यूज कर सकते हो। अब इसमें क्या फायदा हुआ, एआई डिटेक्टर टूल तो आपके पास बहुत सारे अवेलेबल है जो कि मैंने ऑलरेडी बता दिया है, लेकिन इसमें फायदा यह है कि आपको लाइन बाय लाइन तो बता ही रहा है कि भैया ये लाइन चेंज कर लो या ये पैराग्राफ चेंज कर लो या स्टेटमेंट चेंज कर लो तो ठीक है, लेकिन इसके पास जो ये एआई डिटेक्शन इरेजर है ये कमाल का है। कैसे कमाल का है मैं आपको दिखा लूं। लेट्स सपोज मैं इस पर्टिकुलर लाइन को चेंज करना चाहता हूं जो कि एआई ने डिटेक्ट कर लिया है, लेकिन यहां पर क्या होगा कि ये सिर्फ इस लाइन को चेंज नहीं करेगा, उसका कोई तुक नहीं बनेगा, तो इस पूरे पैराग्राफ को रीड करेगा और इसको रीराइट करेगा ह्यूमन वर्जन में। कैसे? लेट्स क्लिक दिस पैराग्राफ, मैंने पैराग्राफ पे हूं फॉर एग्जांपल, और यहां पर मैं सजेस्ट पे क्लिक करूंगा। जैसे मैं सजेस्ट पे क्लिक करूंगा ना, यहां पर ये चेंज नहीं करेगा, यहां पर नहीं डायरेक्ट, अब ये यहां पर नीचे ऑप्शन दे देगा लाइक दिस। ये देखो, ये आप इनको यूज कर सकते हो इसकी जगह, बट अभी भी रुक जाओ क्योंकि इसने जो लिख के दिया है ना ये ऑलरेडी रेड है, मतलब ये भी एआई में काउंट हो जाएगा। ये सिर्फ रीराइट कर रहा है ना, तो रीराइट भी कर रहा है और साथ में साथ खुद भी रीड कर रहा है कि यार जो रीराइट वर्जन है कहीं ये एआई में पकड़ा तो नहीं जा रहा मेरे ही खुद के टूल में, तो ये पकड़ा जा रहा है। The paragraph is a high chance of being detected for AI. तो अब मैं इसको चेंज कराऊंगा, फिर से सजेस्ट पे क्लिक करूंगा। तो guys see this is the right example जो कि मैं आपको दिखा सकता हूं कि देखो ये आ गया ग्रीन, इसका मतलब आप इस पर्टिकुलर पैराग्राफ को चेंज कर सकते हो। This paragraph has a low chance of being detected by AI, लेकिन ये येलो है, ये पकड़ा जाएगा और ये तो पकड़े ही जाएंगे, तो आप इसमें से ग्रीन वाला यूज करोगे। तो यहां पर जैसे मैंने ग्रीन वाला यूज किया तो ये वाला पैराग्राफ जो है ये चेंज हो जाएगा, ये चेंज हो गया। अब मैं देखता हूं कौन सा पैराग्राफ चेंज करना है, ये वाला चेंज करना है, इस पे क्लिक करते हैं और सजेस्ट पे क्लिक कर लेते हैं, रेड आ रहा है। सो गाइस इस पैराग्राफ के लिए भी कंटिन्यूअसली सजेस्ट पे क्लिक करने के बाद जब तक नहीं आ रहा ग्रीन तब तक आप इसको सजेस्ट कराते रहोगे। ऐसा नहीं है कि आपने एक बार किया एक बार में मिलने वाला है, बिल्कुल भी नहीं। जैसे ये आ गया ग्रीन तो मैं इसको सिलेक्ट कर लूंगा लाइक दिस। जैसे मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया तो इसने इस पैराग्राफ को चेंज कर दिया। अब आप एक खास बात देखोगे, जब इसको आप पढ़ते हो ना तब ये बहुत ऐसा नहीं लगता कि यार ये तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड इंग्लिश हो गया, ये क्या लिख रहा है कि बस वर्ड को चेंज कर रहा है, मीनिंग को सेम रखने के लिए कुछ भी लिखे जा रहा है और इतना कॉम्प्लिकेटेड बना दिया कि मेरा ऑडियंस पढ़ नहीं पा रहा है। लेकिन अब आप इसको पढ़ो, when compare to July 2022 when Sri Lanka was experiencing a peak in economic turmoil, the victory becomes even greater. In contrast, the current statistics reflects a 202.4% increase compared to July 2022 when Sri Lanka was dealing with a peak in economic turmoil. तो गाइस ये बहुत इजी लाइन है, उसने पैराफ्रेज किया है लेकिन इन इजी वर्ड्स। अब जैसे फॉर एग्जांपल दो ऐसे पैराग्राफ हैं जिनको ये कर नहीं पा रहा है क्योंकि मैंने काफी बार, अ, ट्राई कर लिया इसको चर्न कर करके देखे, लेकिन वो ना देखो ग्रीन नहीं आ रहा है, ये ग्रीन, अ, यू नो पैराग्राफ नहीं आ रहा है। मैं फिर भी सजेस्ट कर करके देख रहा हूं क्या पता एक ऐसा पैराग्राफ मिल जाए इसी टूल के थ्रू जो कि मेरे इस एआई को इरेज करने में मुझे हेल्प करे, बट फिलहाल तो नहीं मिल रहा है। इसका भी देख लेते हैं एक बार सजेस्ट करके। नो, नहीं मिला पहली बार में, सेकंड बार ट्राई कर रहे हैं, अब आया है लेकिन वो अभी भी possibly the paragraph has a moderate chance, red तो नहीं आ रहा है। The resurgence of Sri Lanka tourism industry offers hope for the industry. मैं इसको ले लेता हूं क्योंकि काफी बार सजेशन मांगने के बाद भी वो फाइनली एक दे पाया जो कि बहुत लेस एआई काउंट होगा, लेकिन इसका तो अभी तक नहीं आ रहा है, तो इसको तो मैं कंप्लीटली सजेस्ट करके दो तीन बार और देखूंगा। अगर नहीं दे पाया ना तो मैं इसको मैनुअली लिखूंगा दोस्त, जैसे कि मैं आप लोगों के सामने अभी भी करे जा रहा हूँ। आई डोंट थिंक सो कि इसमें चांसेस हैं। नो नो। तो गाइज मैं हार मान गया हूं कि इसके पास कोई भी ऐसा यू नो कंटेंट नहीं आ रहा है जो कि एआई इसका खुद का डिटेक्ट नहीं कर रहा है। तो गाइज अब मैं क्या कर रहा हूं, मैं मैनुअली लिखने की कोशिश कर रहा हूं क्योंकि एक ही तो पैराग्राफ है। अब जैसे जैसे मैं इसको मैनुअली लिखता जा रहा हूं ये परसेंटेज कम हो रहा है। अब जैसे एक लाइन चेंज करना है, the Sri Lanka tourism development authority has revealed a number that signals hope for the nation's improving economy. तो मैं इसको चेंज करके ऐसा कर सकता हूं, the Sri Lankan tourism development authority, ठीक है, the Sri Lankan tourism development authority has clearly stating has clearly stated that their performance is being increased with their efforts in the last year. Enter. तो गाइस फाइनली जो कंटेंट है ये एक AI free content माना जाएगा, लेकिन स्टिल 44% चांसेस है कि एआई कंटेंट माना जाए। तो गाइस ये था परफेक्शन। एक टूल ऐसा है जो कि कह रहा है भाई ये पूरा एआई है, इसमें तो कुछ रहा नहीं,
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।
आप ChatGPT से लिखवा रहे हो। और दूसरा टूल AI detector Pro जो आपको एटलीस्ट हेल्प कर रहा है ये बताने में कौन सा वर्ड, कौन सा लाइन, कौन सा स्टेटमेंट, कौन सा पैराग्राफ, ये आपका एआई है, खाली उस पर काम करो, बाकी आप एआई का कंटेंट जो है वो पिक करके अपने साइट के अंदर ला सकते हो। अब आते हैं उस सेकंड वाले प्रोसेस में। गाइस सेकंड वाला प्रोसेस जो है वो थोड़ा सा लर्निंग प्रोसेस है, उसके अंदर चीजें आपको सीखनी पड़ेगी और जो कि एक लॉन्ग प्रोसेस हो सकता है। अब वो प्रोसेस क्या हो सकता है मैं जल्दी से आपको बता देता हूं। लेट्स सपोज गाइस आप यहां पर देख रहे हो कि अभी कि मैंने यहां पर ऐसे भी कंटेंट ChatGPT से लिखवाए हैं जो कि 100% ह्यूमन यहां पर दिखा रहा है और मैंने इस पे कोई भी सजेशन नहीं मांगा है, डायरेक्ट ChatGPT से ही वो ह्यूमन कंटेंट आया है। लाइक अगर आप देख रहे हो खाली 2% चांसेस है, पूरा ह्यूमन काउंट हुआ है और टू डेज टू डेज क्योंकि आज मंडे है तो दो दिन हम काम नहीं करते, सैटरडे संडे हम काम नहीं करते, तो उस केस में आप यहां पर देखो, लेट्स सपोज ओपन करता हूं मैं इसको और ये पूरी तरीके से जो है एक ह्यूमन कंटेंट है, आप इसको पढ़ सकते हो। और कहीं से भी यहां से मैंने सजेशन से रीराइट नहीं कराया, ये प्रॉपर ChatGPT से आया है जो कि हमारा चंद्रयान 3 के लिए कंटेंट मैं बना रहा था। अब ये कैसे हुआ जल्दी से सुन लो। गाइज ये होता है प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग से। अब प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग क्या चीज है? जब आप ChatGPT पे जाते हो तो आप सिर्फ लिखते हो, जैसे फॉर एग्जांपल इस केस में मैंने क्या लिखा, ये पूरा कंटेंट आप देख रहे हो, ये पूरा कंटेंट है जो कि मैंने लिखा है एज अ प्रॉम्प्ट। अब लोग क्या करेंगे, इतना बड़ा थोड़ी ना लिखेंगे, फॉर एग्जांपल लिख भी लेंगे, लेकिन लिखने के लिए क्या क्या चाहिए होता है थॉट्स में और उस इंजीनियरिंग में, वो मेन मैटर करता है। और उसके बाद जाके आपको ऐसा कंटेंट मिलता है जो कि हो सकता है एक तो आपके लिए वो प्लेजरिज्म फ्री तो हो ही हो और सेकेंडली वो एआई डिटेक्शन फ्री भी हो। तो ऐसे प्रॉम्प्ट कैसे आते हैं गाइज? ऐसे प्रॉम्प्ट के लिए आपको प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग करनी पड़ेगी, एक महारत हासिल करनी पड़ेगी। अब मैं आपको बता रहा हूं कि वो महारत कैसे आने वाली है। गाइज देखो, प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग कोई एक वीडियो, दो वीडियो, तीन वीडियो का काम नहीं है कि मैं आपको सिखा दूं, क्योंकि ChatGPT इतना वास्ट है, इतना वास्ट है कि इसको सिखाने के लिए मुझे कई घंटे चाहिए। मतलब it's a matter of lot of time. तो उसके लिए मैं ChatGPT के ऊपर वीडियोस तो लाता रहूंगा फॉर श्योर कि एक एक करके आप देखते रहना। उसके अंदर मैं प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग के बहुत सारी चीजें भी डिटेल में बताऊंगा, तो उसके लिए आप सब्सक्राइब रखो बेल आइकन के साथ। लेकिन अगर आपको इसको बहुत चैनलाइज्ड वे में सीखना है, मतलब एक सीक्वेंस में सीखना है और सीखने के लिए सीखना है, देखने के लिए नहीं सीखना है, सीखने के लिए, ताकि आप इसका इस्तेमाल कर पाओ, तो गाइस उसके लिए मैंने एक कोर्स को बनाना स्टार्ट कर दिया है जो कि नेक्स्ट वीक कभी भी लॉन्च हो जाएगा। और उस कोर्स के अंदर ना ही मैंने ChatGPT के सिर्फ प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग बताई है कि आप प्रॉम्प्ट के लिए किन किन चीजों का ध्यान रखोगे, उसके टोन, फॉर्मेट, लेआउट, हर चीज से लेके मैंने कम से कम उसमें 20 ऐसे एप्लीकेशंस बताए हैं ChatGPT से, जिसका इस्तेमाल करके आप ChatGPT को हर फील्ड में प्रो लेवल पे यूज कर सकते हो। हर फील्ड में, मतलब आप मेडिकल लाइन में हो, आप फिल्म लाइन में हो, आप फोटोग्राफी लाइन में हो, या फिर आप कंटेंट राइटिंग में तो हो ही, तो उसके लिए तो ChatGPT चाहिए, लेकिन आप किसी भी लाइन में हो, वीडियोग्राफी, फोटोग्राफी, मेडिकल, आप नाम लो, मैं बताऊंगा कि उसका एप्लीकेशन मतलब कैसे इस्तेमाल करना ChatGPT का, उसका यूज वहां पर प्रैक्टिकली सिखाया है। अगर आपने ChatGPT का वो वाला कोर्स ले लिया मेरा प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग का, तो गाइज वो आपकी लाइफ का सबसे बेस्ट कोर्स साबित हो सकता है, क्योंकि this is the new technology. इस टेक्नोलॉजी के बिना रह गए ना गाइज, तो आप समझ लो कि आप जो कर रहे हो ना, जो भी कर रहे हो, वो धीरे धीरे खत्म हो रहा है और आपका रिस्क बढ़ रहा है कि आप आने वाले टाइम में जॉबलेस होने वाले हो अगर आपने न्यू टेक्नोलॉजी को राइड नहीं किया। और उसके लिए मैंने आप लोगों के लिए एक प्री लॉन्च ऑफर रखा है, वो ये है कि कोर्स नेक्स्ट वीक कभी भी आ सकता है और मैं आपको डेली एक वीडियो देने वाला हूं उस पर्टिकुलर कोर्स के अंदर, आपके ईमेल में जाएगा। लेकिन वो कोर्स मिनिमम तीन हजार रुपए का होगा, मैं आपको पहले ही बता दूं, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि इस कोर्स को फ्री करके मैं सबकी अपॉर्चुनिटी खा जाऊं, क्योंकि अगर हर कोई इसको कर लेगा तो हर कोई एक दूसरे को बहुत जबरदस्त कॉम्पीट कर देगा। इसीलिए मैं उसका मेन प्राइस तीन हजार रुपए।
पे जरूर रखूंगा। लेकिन अगर आप इस कोर्स को लॉन्च होने से पहले अर्ली बर्ड डिस्काउंट के तहत इसको बाय करते हो या इसको एनरोल करते हो तो गाइज मैं ये कोर्स आज आपको सिर्फ 799 में दे दूंगा, अर्ली बर्ड डिस्काउंट। मतलब कोर्स लॉन्च नहीं हुआ है लेकिन आप मेरे पे ट्रस्ट करते हो तो उसका एक फेवर मुझे तो आपको देना बनता है ना, वो है early bird discount. Link description पे है, जाओ और सिर्फ कुछ ही लोग लेना, क्योंकि मैं सिर्फ डेडिकेटेड लोगों को ये अपना ब्रह्म ज्ञान देना चाहता हूं, जिसने मुझे ChatGPT के इस लेवल पे पहुंचा दिया कि आज के डेट में मेरा पूरा बिजनेस ChatGPT पे है। आपको भी मैं ले जाऊंगा, लेकिन मैं सबको नहीं सिखाना चाहता। लिटरली मैं आज बुरा लग रहा है मुझे ये बोलने में, लेकिन मैं सिर्फ और सिर्फ डेडिकेटेड लोगों को और इंस्पायर्ड लोगों को, जो कि मुझे अपना इंस्पिरेशन मानते हैं और मुझसे कुछ सीखना चाहते हैं, मैं सिर्फ उनको सिखाना चाहता हूं। मुझे 100% व्यूअर्स उस कोर्स के अंदर नहीं चाहिए। मुझे नहीं चाहिए हाई शूटिंग पैसा कि एकदम से मेरे कोर्स बिकने शुरू हो जाए और मैं अमीर हो जाऊं। नहीं, मैं सिर्फ कुछ ही लोगों का भला करना चाहता हूं इस पर्टिकुलर न्यू टेक्नोलॉजी से। लेकिन वो कुछ लोग कौन होंगे इसको डिसाइड करने के लिए पैरामीटर रखा है कि जो लोग आज की डेट में 799 as a early bird discount use करके आना चाहते हैं आ जाओ, वरना 3000 तो कोर्स का फीस है जो कि आप जब मर्जी इसको ले सकते हो। आई होप गाइस आपको मेरे इंटेंशन का पता लग गया होगा कि मैं इस कोर्स का प्राइस ऐसा क्यों रख रहा हूं और इसके पीछे की मेन वजह क्या है वो मैंने आपको बता दी है। तो चलो गाइस मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए यूं ही मुस्कुराते रहिए, दिमाग ठनकाते रहिए और, और फटाफट से मेरे सारे वीडियोस को प्रैक्टिकली अप्लाई करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि मैं सारे वीडियोस प्रैक्टिकली इंप्लीमेंटेशन बेस्ड बनाता हूं। चलो गाइस नमस्कार एंड बाय।